साथियों, कैसे हो आप सब? बिल्कुल मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। You Victor Gyan YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फिलहाल में SSC MTS के एग्ज़ाम चल रहे हैं और या तो हो सकता है कि आपके एग्ज़ाम हो चुके होंगे या फिर बहुत सारे ऐसे भी कैंडिडेट हैं जिनका अब भी एग्ज़ाम होना बाकी है। ये वीडियो स्पेशली तरीके से उन कैंडिडेटों के लिए बहुत बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है जिनका एग्ज़ाम हो चुका है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम बहुत ही डिटेल से और बहुत ही सिस्टमेटिक वे में डिस्कस करने वाले हैं SSC MTS की एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में। क्योंकि एग्ज़ाम देने के बाद में सबसे पहला क्वेश्चन यही आता है दिमाग में कि इसकी कट ऑफ कितनी जा सकती है, तो उसी एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। और यहाँ पर हम जो डिस्कस करने वाले हैं बहुत बड़े सर्वे के आधार पर डिस्कस करने वाले हैं। हमने बहुत सारे एग्ज़ाम सेंटर के रिव्यू देखे हैं। जब बहुत सारे यूट्यूबर हैं एग्ज़ाम सेंटर पर जाते हैं, वो एग्ज़ाम का रिव्यू लेते हैं, वहाँ पर आप फीडबैक देते हो कि एग्ज़ाम कैसा हुआ है, एग्ज़ाम किस लेवल का था, कट ऑफ कितनी जा सकती है, इस तरीके का आप फीडबैक देते हैं। तो एक तो हमने उस फीडबैक को काम लिया है, दूसरा हमने यहाँ पर पोल करवाया था, उस पोल को काम लिया है। हमने बहुत सारे यूट्यूब पर वीडियोस देखे हैं और इन सभी के बेस पर आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि कट ऑफ कितनी जा सकती है और लगभग कट ऑफ इसी रेंज में जाने वाली है। और वीडियो को शुरू करूं उससे पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को अपने सभी साथियों के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि उनको भी पता चल सके कि कट ऑफ कितनी जा सकती है। तो चलो वीडियो की शुरुआत करते हैं। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ एक बार चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, सभी दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। यहाँ पर हम बात करने वाले हैं कैटेगरी वाइज तरीके से और स्कोर के बारे में बात करेंगे। देखो, यदि आप जनरल कैटेगरी से आपका स्कोर 110 से 120 के बीच में हो रहा है तो आपका SSC MTS में हो जाएगा सिलेक्शन। और यदि आपका स्कोर 115 प्लस में है, यदि आप जनरल कैटेगरी से हैं और आपका स्कोर 115 प्लस हो रहा है तो बिल्कुल आपका आसानी से सिलेक्शन हो जाएगा। और यदि आपका स्कोर 120 प्लस जा रहा है तो फिर तो 100% श्योर है कि आपका सिलेक्शन हो जाएगा। उसके बाद हम ओबीसी के बारे में डिस्कस करते हैं। देखो, ओबीसी की जो कट ऑफ है सामान्यतः जनरल के कट ऑफ से थोड़ी ही कम जाती है। बहुत सारी बार तो ऐसा भी हुआ है कि जनरल और ओबीसी की जो कट ऑफ थी वो लगभग एक बराबर गई थी, एक समान गई थी। तो जो ओबीसी की कट ऑफ है वो 108 से 118 के बीच में रहने वाली है। अब उसके बाद हम ईडब्ल्यूएस के बारे में बात करें। देखो, ईडब्ल्यूएस की जो कट ऑफ है ना, इसको लेकर थोड़ा सा विवाद चलता रहता है, क्योंकि आप जब पुराने एग्जामों को उठा के देखोगे तो वहाँ से पता चलेगा कि ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ कई बार तो बहुत ज़्यादा कम चली जाती है और कई बार बहुत लगभग ओबीसी के बराबर रह जाती है।
देखो, स्टार्टिंग के यदि हम बात करें, जब ईडब्ल्यूएस लागू हुआ था तो उस दौरान ईडब्ल्यूएस की जो कट ऑफ थी वो बहुत कम जाती थी, लेकिन आजकल ऑलमोस्ट हर एक जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट के पास ईडब्ल्यूएस है। ज़्यादातर सभी कैंडिडेट ने ईडब्ल्यूएस बना लिया, तो आजकल ईडब्ल्यूएस में भी कंपटीशन बढ़ चुका है, इसलिए ईडब्ल्यूएस की जो कट ऑफ है वो भी लगभग ओबीसी के बराबर रहने वाली है, या फिर आप एक दो नंबर नीचे सोच सकते हो, ठीक है। उसके बाद हम एससी के बारे में बात करें, एससी की जो कट ऑफ है 105 से 118, अ, 15 के बीच में रहने वाली है और एसटी की कट ऑफ है जो 103 से 113 के बीच में रहने वाली है। इस कट ऑफ को लेकर आपकी क्या राय है ये कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। बहुत बहुत धन्यवाद सभी साथियों को देखने के लिए। Thanks, bye.